तेरह नवंबर को यूपी की नौ विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है, लेकिन उससे पहले सीट शेयरिंग को लेकर सपा congress में घमासान मचा हुआ था। अब उत्तर प्रदेश के विधानसभा उपचुनाव को लेकर बड़ी तस्वीर साफ हो गई है। congress ने विधानसभा उपचुनाव से अपने कदम पीछे खींच लिए हैं, तो वहीं सपा सुप्रीमो akhilesh yadav ने बुधवार देर रात एक बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि सभी नौ सीटों पर गठबंधन के उम्मीदवार सपा की पार्टी सिंबल पर ही चुनाव लड़ेंगे। सोशल media pletform एक्स पर एक लंबी पोस्ट के जरिए akhilesh yadav ने इसका ऐलान किया। akhilesh yadav ने पोस्ट में कहा कि बात सीट की नहीं, जीत की है। इस रणनीति के तहत india gathbandhan के संयुक्त प्रत्याशी सभी नौ सीटों पर समाजवादी पार्टी के चुनाव चिन्ह साइकिल के निशान पर चुनाव लड़ेंगे। लेकिन akhilesh yadav के इस ऐलान के आखिर क्या मायने हैं? दरअसल समाजवादी पार्टी ने congress को दो सीटें गठबंधन के तहत ऑफर की थी, जबकि congress का प्रदेश नेतृत्व लगातार पांच सीटों की डिमांड कर रहा था, लेकिन akhilesh yadav इसके लिए तैयार नहीं हुए। इसके बाद congress ने चुनाव से हटने का संकेत दे दिया। हालांकि इसका गलत संदेश ना जाए, ऐसे में akhilesh yadav ने खुद rahul gandhi से चर्चा की। congress तीन सीटों पर भी तैयार नहीं हुई। ऐसे में सवाल ये खड़ा हो रहा था कि क्या यूपी में सपा congress गठबंधन में सब कुछ सही है? दरअसल सपा के दो तीन सीट दिए जाने के मामले में congress की ओर से आपत्ति जताई गई थी। वहीं इन सब के बीच यूपी में congress के कदम पीछे खींचने की वजहों को लेकर भी चर्चा शुरू हो गई है। इसका कारण congress का हारने का डर बताया जा रहा है। दरअसल akhilesh yadav ने congress के लिए गाजियाबाद सदर और खैर विधानसभा सीट छोड़ी थी, लेकिन congress हारी हुई सीट पर दांव नहीं लगाना चाहती थी। दरअसल इन दोनों सीटों को भाजपा के गढ़ के तौर पर माना जाता है। सूत्रों के मुताबिक ये congress पार्टी का एक फेस सेविंग फॉर्मूला है, जिसमें सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे, यानी चुनाव नहीं भी लड़ें और अपनी महत्ता बनाए भी रखें। congress पार्टी को पता था कि गाजियाबाद सदर और खैर की सीट उसके लिए सबसे बड़ी मुश्किल सीट थी। ऐसे में congress ने यहां पर कदम पीछे खींचकर अखिलेश की मुश्किलें बढ़ा दी है। तो वहीं congress ने इस कदम से समाजवादी पार्टी को बड़ा संदेश दे दिया है। माना जा रहा है कि congress vidhansabha chunav दो हज़ार सत्ताईस को लेकर अधिक सीटों की डिमांड कर सकती है। यूपी में दस विधानसभा सीटें खाली हैं। यहां अभी कुल नौ सीटों पर उपचुनाव होने हैं। इनमें मैनपुरी की करहल, कानपुर की सीसामऊ, प्रयागराज की फूलपुर, अंबेडकर नगर की कटहरी, मिर्जापुर की मझवा, अयोध्या की मिल्कीपुर, गाजियाबाद सदर, अलीगढ़ की खैर, मुजफ्फरनगर की मीरापुर और मुरादाबाद की कुंदरकी सीट शामिल है। अभी मिल्कीपुर सीट पर चुनाव की तारीख का ऐलान नहीं हुआ है। उपचुनाव में तेरह नवंबर को वोट डाले जाएंगे और इन सभी सीटों के नतीजों के घोषणा तेईस नवंबर को की जाएगी। Bureau report, T N P news.